ना कार्तिक समो मासो, ना कृते समम युगम, ना वेदम समम शास्त्र, ना तीर्थ गंगा समम। अर्थात कार्तिक के समान महीना नहीं, सतयुग जैसा युग नहीं, वेद जैसा शास्त्र नहीं, गंगा जैसा कोई तीर्थ नहीं है। नमस्कार, Uday India डिजिटल में आपका स्वागत है। मैं हूँ उपाली अपराजिता। साल के 12 महीने में सर्वश्रेष्ठ कार्तिक मास के बारे में आज हम बताने वाले हैं। कार्तिक को बेहद पवित्र माना जाता है। यह भगवान विष्णु को अत्यंत प्रिय है। इसी महीने में वो योग निद्रा से उठते हैं, इसीलिए माता लक्ष्मी को भी कार्तिक मास अत्यंत प्रिय है। कार्तिक के महीने करवा चौथ, अहोई अष्टमी, तुलसी विवाह, धनतेरस, दीपावली और सूर्य षष्ठी जैसे प्रमुख पर्व मनाए जाते हैं। यहाँ तक कि इस महीने में आने वाले एकादशी को सर्वोत्तम माना जाता है, क्योंकि इस दिन भगवान विष्णु समेत सभी देवता नींद से जाग जाते हैं, इसीलिए इसे देव उठनी एकादशी कहते हैं, जिसके बाद सभी शुभ कार्य संपन्न किए जाते हैं। कार्तिक के महीने में गंगा स्नान, तुलसी के पास दिया जलाना, यज्ञ पूजा जैसे अनुष्ठान करना अत्यंत शुभ माना जाता है। पूरे कार्तिक के महीने में तुलसी माता की पूजा की जाती है। इसी महीने में तुलसी के पौधे का भी रोपण करने से भगवान विष्णु खुश हो जाते हैं। कार्तिक के दौरान पूरे महीने में गीता पाठ भी किया जाता है। कार्तिक के महीने में अन्नदान का बहुत महत्व है, यानी भूखे को भोजन कराने से बहुत पुण्य मिलता है। कहते हैं कि श्रीहरि इस महीने मत्स्य के रूप में होते हैं, इसीलिए कार्तिक के महीने में मछली खाना वर्जित होता है। कार्तिक की पवित्रता को ध्यान में रखते हुए मांस, मछली और मदिरा से परहेज रखना चाहिए। कार्तिक के महीने में उड़ीसा के पुरी में स्थित श्री जगन्नाथ का दर्शन करना अत्यंत शुभ माना जाता है।
इस महीने के अंतिम पाँच दिनों को पंचुक कहा जाता है। जो व्यक्ति पूरे कार्तिक महीने में नियमों का पालन नहीं कर पाते हैं, वह इन आखिरी पाँच दिनों में अगर नियम पूर्वक स्नान, सात्विक भोजन, तुलसी पूजन और दिया जलाना जैसे कार्य श्रद्धा पूर्वक करते हैं, उन्हें पूरे महीने की पूजा का फल प्राप्त हो जाता है। इन पंचुक दिनों में भगवान श्री जगन्नाथ अपने बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ भिन्न भिन्न रूप में अपने भक्तों को दर्शन देते हैं। इन रूपों में से नागार्जुन वेश सबसे प्रमुख है। यह श्री जगन्नाथ का बेहद खास स्वरूप है। एकादशी से पूर्णिमा वैसे तो पाँच दिन होते हैं, लेकिन तिथियों के हेरफेर के वजह से इस कालखंड में जिस साल छह दिन हो जाता है, उसी साल कार्तिक मास के आखिरी दिन को श्री जगन्नाथ नागार्जुन स्वरूप धारण करते हैं। इस स्वरूप में वो एक योद्धा की तरह अस्त्र शस्त्र धारण करते हैं। खास बात यह है कि इस साल भगवान जगन्नाथ नागार्जुन स्वरूप धारण करेंगे। यह खास मौका पूरे 26 साल के बाद आया है। 27 नवंबर 2022 को भगवान अपने भक्तों को नागार्जुन स्वरूप में दर्शन देंगे। कार्तिक महीने की पूर्णिमा का बहुत ज्यादा महत्व है। इस दिन देश भर के नदियों में संगम पर स्नान के लिए लोगों की भीड़ लगी होती है। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज में गंगा यमुना के संगम पर विशाल मेले का आयोजन होता है। वहीं उड़ीसा में कार्तिक पूर्णिमा के दिन सूर्योदय के समय केले के तन्ने से बने छोटे नाव में दीपक, पान, सुपारी, अनाज और पुष्प रखकर नदी या जलाशय में प्रवाहित करते हैं। यह तो था कार्तिक मास का आध्यात्मिक और सांस्कृतिक पक्ष। हमारा अपने दर्शकों से वादा है कि हम हर सनातन परंपरा के पीछे छिपे वैज्ञानिक पक्ष को भी जरूर बताएँगे। तो कार्तिक महीने में स्नान और पूजन के पीछे वैज्ञानिक वजह है शरीर को शीत के बुरे प्रभाव से बचाना। दरअसल कार्तिक का महीना ऋतु संधि का समय होता है, यानी गर्मी खत्म और ठंडी शुरू हो चुकी है और तेज सर्दी का मौसम बस शुरू होने वाला है। इसीलिए कार्तिक के महीने में सूर्योदय के समय स्नान की परंपरा बनाई गई, जिससे कि शरीर आने वाली भीषण सर्दी के अनुकूल हो सके। साथ ही पूरे महीने तुलसी माता के पास बैठकर उनकी पूजा की जाती है, क्योंकि माता तुलसी शीत के बुरे प्रभाव का नाश करते हैं। कार्तिक के महीने में सूर्य की किरणें औषधीय तेज से संपन्न होते हैं। यही वजह है कि इस महीने में ब्रह्म मुहूर्त में सूर्योदय के समय उठने की परंपरा बनाई गई है, जिससे शरीर को भगवान सूर्य की औषधीय किरणों का लाभ मिल सके। यही वजह है का कार्तिक के महीने में ब्रह्म मुहूर्त के बाद सूर्य पूजा करने से पूरा शरीर ऊर्जावान और महसूस करता है। तो यह था kartiksnan और पूजन का वैज्ञानिक पक्ष। हम आपको लगातार sanatandharma की परंपराओं का तार्किक पक्ष प्रस्तुत कर रहे हैं। हमें उम्मीद है कि आप कमेंट करके अपने प्रतिक्रिया जरूर बताएं। हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।